अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? इंशाअल्लाह सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। तो आज हम आपको पत्ता गोभी के टिक्किया बताने वाले हैं फ्रेंड्स। ये कबाब से कम नहीं है, इतना इसका टेस्ट लाजवाब है फ्रेंड्स। आप इसको एक बार ट्राई करोगे तो हमें उम्मीद है इंशाअल्लाह आप इसको बार बार ट्राई करना चाहोगे और इसका टेस्ट कभी भूल नहीं पाओगे। इतने मज़ेदार, इतने टेस्टी होते हैं फ्रेंड्स ये। बहुत ही आपका पेट भरेगा लेकिन मन नहीं भरेगा। इसका ज़ायका, इसका टेस्ट आप भूल नहीं पाओगे। इतने मज़ेदार होते हैं फ्रेंड्स ये। बनाने में इतने इजी है और खाने में इतने बेहतरीन, इतने लाजवाब है। आपके पूरे फैमिली को पसंद आने वाले हैं, छोटे बड़े सभी को पसंद आने वाले हैं। ये टिक्किया बहुत ही मज़ेदार होते हैं फ्रेंड्स। जब भी आप इसको ट्राई करोगे हमें कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा कि आपके ये गोभी की टिक्किया कैसे बने हैं फ्रेंड्स। आपके कमेंट का हम बेसब्री से इंतज़ार करते हैं। तो इतनी मज़ेदार रेसिपी एक बार तो ट्राई करना बनता है फ्रेंड्स। आप इसको ग्रीन चटनी के साथ में सर्व कीजिए या फिर टमाटो केचप के साथ सर्व कीजिए, जिसके भी साथ आपको पसंद है आप उसके साथ सर्व कर सकते हो। बहुत ही लाजवाब इसका टेस्ट है फ्रेंड्स। कोई भी चटनी के साथ या हरी मिर्ची हमने इसके साथ फ्राई की है। तो चलिए देख लेते हैं मज़ेदार ये टिक्की हम कैसे बनाने वाले हैं। तो यहाँ पर हमने आधी पत्ता गोभी लेकर रखी हुई, आप देख सकते हो। जो एक आती है अक्खी वाली, उसमें से हमने आधी लेकर इस तरह से कट करके इसको बड़े से बाउल के अंदर रखा हुआ है, आप देख लीजिए। और ये काम हमें पहले करना है फ्रेंड्स, इसमें नमक हमें पहले डालना है क्योंकि ये गोभी अपना पानी छोड़ेगी। तो ये काम हमें पहले करना है, इस बात का आप ध्यान रखिए और बाद में हम ये सब तैयार कर लेंगे। तो नमक डाल दिया हमने, अच्छे से मिक्स कर दिया। अभी गोभी अपना पानी रिलीज़ करेगी, आप खुद ही देख लीजिएगा। यहाँ पर लिए हमने हरी मिर्च, अदरक, लहसुन और पच्चीस से तीस लहसुन की कलियाँ है, थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा है, हमने इसे कट किया है और साथ हरी मिर्च है। तो इसका हम दरदरा सा पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो हमने यहाँ पर सब रखा हुआ है फ्रेंड्स। गोभी ने अपना पानी रिलीज़ किया है, कितना पानी गोभी ने छोड़ दिया है आप देख लीजिए। तो दबा दबा कर इसका पानी निकाल लेंगे सभी और ये थोड़ी सी हो जाएगी, जब आधी ली थी ना हमने उससे भी ये कम हो जाएगी अपनी क्वांटिटी में। तो इस तरह से दबा दबा कर सभी पानी निकालना है। तो ये देख लीजिए कितना सारा पानी निकला है। यहाँ पर देख लीजिए एक छोटी कटोरी लिया हमने बेसन आटा, छोटी कटोरी कम है चावल का आटा और यहाँ पर प्याज रखी हुई आप देख सकते हो। ये गाजर है, थोड़ा सा लिया हमने हरा धनिया, एक हमने गाजर ली, इसको लंबे लंबे स्लाइस में कट किया है। आधा चम्मच काली मिर्चों का पाउडर नमक टेस्ट के हिसाब से, आधा चम्मच ज़ीरा और ये जो अभी अभी हमने दरदरा सा इसका पेस्ट तैयार किया हरी मिर्च अदरक लहसुन का, इस तरह से दरदरा सा धनिया है यहाँ पर कुटा हुआ। मैगी मसाले का एक पाउच लिया हमने और थोड़ी सी चिली फ्लेक्स है, मतलब कूटी हुई लाल मिर्च थोड़ी सी। बच्चों के लिए बना रहे हैं तो चिली फ्लेक्स बिल्कुल मत डालिएगा फ्रेंड्स, फिर तीखा तीखा लगता बच्चे लोग नहीं खा पाएंगे, तो बिल्कुल मत डालिए। उसकी जगह पे आप लाल मिर्च पाउडर डाल सकते हो। और इस तरह से हमने इसको कट किया, आप देख लीजिए। प्याज, गाजर, हरा धनिया, एक गाजर थी हमारी, लंबा लंबा स्लाइस में इसको कट किया है और थोड़ा सा हमने लिया है हरा धनिया और ग्रीन वाली जो ऑनियन होती है उसका थोड़ा सा हमने पार्ट था तो वो भी ले लिया है और वाइट वाला भी ले लिया है। कूटा हुआ है यहाँ पर आप देख लीजिए, कूटी हुई लाल मिर्च है, दरदरा सा ही है। तो इस तरह दरदरा सा ही होना चाहिए फ्रेंड्स, इस बात का आप ध्यान रखिए, तभी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। हरी मिर्च अदरक लहसुन का पेस्ट हमने जो तैयार किया है वो भी हमने दरदरा सा तैयार किया है मिक्सी को रोक रोक कर और अच्छे से मिक्स कर लिया हमने। ये हम चावल का आटा डाल रहे हैं, बहुत अच्छे से मिक्स करने के बाद ही डालना है। और ये बेसन आटा हम डाल रहे हैं, आप देख सकते हो। बहुत अच्छे से मिक्स करना है फ्रेंड, पानी का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। पहले अच्छे से मिक्स कर दीजिए, देखते हैं बाद में पानी कितना यूज़ होता है, इस बात का आप ध्यान रखिए। तो ये देख लीजिए, बहुत अच्छे से इसको मिक्स करना है। तो इस तरह से हमने इसको मिक्स किया है। दो से तीन चम्मच के करीब ही पानी यूज़ होगा, ज़्यादा पानी बिल्कुल भी यूज़ नहीं होगा फ्रेंड्स, इस बात का आप ध्यान रखिए। ये देख लीजिए आप, इसमें से भी पानी इतना यूज़ नहीं होगा, अभी हम आपको बताएंगे। तो इसी तरह से आपको करना है। पानी डायरेक्टली इतना सारा मत डाल दीजिए, थोड़ा थोड़ा रोक रोक कर हाथ को फिर पानी डालना है। तो ये देख सकते हो आप, इस तरह से थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड कीजिए और अच्छे से इसको मिक्स कर दीजिए। ये देख लीजिए, इस तरह का हमारा बैटर होना चाहिए और पानी इसके अंदर है अभी, आप देख सकते हो। और फटाफट से हम इसकी टिक्कियाँ तैयार कर लेंगे। खुशबू भी इतनी प्यारी आ रही थी फ्रेंड्स, क्योंकि हमने इसके अंदर मैगी मसाले का जो पाउच आता है ना वो पूरा ही ऐड किया है। आप ज़रूर से ऐड कीजिए, बहुत ही मज़ेदार। हमने कोई मसाले इसके अंदर ऐड नहीं की है ज़्यादा, आपने देखा फ्रेंड्स, बहुत ही सिंपल से मसाले और इतनी मज़ेदार ये टिक्कियाँ बनकर तैयार हुई थी ना, हम आपको क्या बताएँ, बहुत ही लाजवाब। तो फटाफट से हम इसको टिक्की का शेप दे देंगे। अगर हाथ पे ये चिपक रहा हो थोड़ा सा ऑयल लगा लीजिए या फिर पानी भी आप लगा सकते हो, क्योंकि इसके अंदर बेसन आटा है तो ये इस तरह का ही होगा, स्टिकी होगा। और आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप इसके अंदर सूजी भी मिक्सी में थोड़ा सा चलाकर डाल सकते हो। तो ये देख लीजिए, इस तरह से हम फटाफट सभी तैयार कर लेंगे। तो इतने हमने तैयार कर लिए हैं, ना ज़्यादा मोटा ना ज़्यादा पतला, मीडियम साइज़ का आप टिकिया बना लीजिए। तो ऑयल हमने गरम के लिए रख दिया है, तो हम इसके अंदर फटाफट टिकिया हमारे छोड़ देंगे और मीडियम फ्लेम पर इसको फ्राई कर लेंगे। ये कच्ची है तो अभी नीचे बैठ जाएगी, जब ये फ्राई हो जाती है ना फ्रेंड, तो जब अपने आप ये ऑयल में ऊपर तैरने लग जाती है तो आप समझ जाइएगा कि ये बहुत अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अच्छे से इसको उलट पलट कर फ्राई करना है। दो तीन मिनट में ये फ्राई हो जाएंगे। ऑयल में ये ऊपर से तैरने लगेंगे तो आप समझ जाइए कि अंदर से ये बिल्कुल भी कच्चे नहीं हैं, बहुत अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो ये देख लीजिए कितना प्यारा कलर आया है माशाअल्लाह। दोनों साइड से हम आपको बता रहे हैं, इसके लिए ऑयल में वापस डालकर उस साइड से हमने आपको बताने की कोशिश की है कि दोनों साइड से आप देख लीजिए। तो ये हो चुकी है, हम निकाल कर इस तरह से छन्ने में रखेंगे। तो जो भी एक्स्ट्रा ऑयल होगा ना तो वो निकल जाएगा। दूसरे फ्राई होते हैं तब तक हम इसके नीचे प्लेट रख देंगे। इस तरह से आप ध्यान से करिएगा फ्रेंड्स। तब तक हमारा दूसरा बैच फ्राई होता है।
तो ये हम इसके नीचे प्लेट रख देंगे। तो हम हमेशा इसी तरह से करते हैं फ्रेंड्स, कोई भी ऑयली चीज़ फ्राई होती है तो हम इसी तरह से करते हैं, नीचे प्लेट रख देते हैं, तब तक दूसरे फ्राई होते हैं उसमें का जो भी ऑयल होता है निकल जाता है। तो फटाफट से इसको उलट पलट कर अच्छे से फ्राई कर लेंगे और ये अपने आप ऊपर तैरने लगेंगे तो आप समझ जाइएगा ये अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है। अब हम इसे फटाफट से निकाल लेंगे। कितना प्यारा कलर आया है फ्रेंड्स, आप देख सकते हो, देखकर ही पता चल रहा होगा कि कितनी मज़ेदार ये रेसिपी होगी, कितनी ज़बरदस्त होगी खाने में, कितना इसका लाजवाब टेस्ट होगा। ज़रूर से ट्राई कीजिए फ्रेंड्स, बहुत ही मज़ेदार है। रमज़ान में ट्राई कीजिए, रोज़ेदार का दिल खुश हो जाएगा, इतनी मज़ेदार रेसिपी है। तो सभी हमने फ्राई की है और थोड़ी सी हमने हरी मिर्च भी फ्राई की है, गर्मा गर्म इसको सर्व किया है, आप देख सकते हो। और हमने हरे धनिया पुदीने की चटनी भी तैयार की है, इसका वीडियो आप हमारे चैनल पर देख सकते हो फ्रेंड्स। तो इस तरह से मज़ेदार चटनी के साथ इसको सर्व कीजिए, या फिर आपको टमाटर सॉस पसंद हो या सेजवान सॉस पसंद हो तो आप उसके साथ में भी इसको सर्व कर सकते हो। किसी के भी साथ में बहुत ही मज़ेदार लगते हैं फ्रेंड्स, कोई भी चटनी के साथ या बिना चटनी के भी आप इसको सर्व कर सकते हो। इतनी मज़ेदार है ये, हम आपको क्या बताएं, इसकी जितनी तारीफ़ की जाए उतनी कम है फ्रेंड्स। जब आप इसको ट्राई करोगे खुद ही आपको पता चलेगा और आप खुद ही हमें कमेंट करके बताओगे। आपको इसको ट्राई करके देखना पड़ेगा, जब हम इतनी तारीफ़ कर रहे हैं तो ये रेसिपी आपको ट्राई करके देखना पड़ेगा, तब कमेंट कीजिएगा फ्रेंड्स के सच में लाजवाब तारीफ़ के काबिल रेसिपी है। तो ट्राई करना तो बनता है फ्रेंड्स। तो ये देख लीजिए, हम आपको तोड़कर भी दिखा रहे हैं कि अंदर से बिल्कुल भी कच्ची नहीं है। तो कैसी लगी इजी और मज़ेदार रेसिपी कमेंट करके ज़रूर बताना फ्रेंड्स। अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपके फैमिली और फ्रेंड में शेयर भी कर दीजिए। और इसी तरह की इजी इजी रेसिपी देखने के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहिए, आपका प्यार दीजिए, आपका सपोर्ट दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। प्लीज़ प्लीज़ पहली बार चैनल पे आए हो तो बिना सब्सक्राइब किए मत जाइए, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए। आपका प्यार, आपकी सपोर्ट की हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आप हमारे चैनल पर कौन सी रेसिपी देखना चाहते हो ये भी हमें कमेंट करके बताइए, इंशाल्लाह वो रेसिपी भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। तो चलिए मिलते हैं हम बहुत जल्द इंशाल्लाह, तब तक अपना और अपने फैमिली का बहुत सारा ख्याल रखिए, हमें अपनी दुआओं में याद रखिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का तहे दिल से शुक्रिया। जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफिज़।